हेलो दोस्तों, नमस्कार। आज हम बनाएंगे हरे चने और आलू की स्वादिष्ट सब्जी। तो आप लोग देख सकते हैं कितना अच्छा हमारा सब्जी बनकर के रेडी हुआ है और ये खाने में भी बहुत ही टेस्टी लगता है। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम कढ़ाई को गरम कर लेते हैं। यहाँ पे हम दो से तीन चम्मच तेल रख देंगे। यहाँ पे हम आधा चम्मच जीरा रख दिए हैं और जीरा अच्छे से भुन गया है। यहीं पे हम दो मीडियम साइज़ का प्याज लिए थे, उसको बारीक चॉप कर करके ले लिया है। अब इसको हम प्याज को अच्छे से फ्राई कर लेते हैं। तो देख सकते हैं प्याज भी हमारा भुन चुका है। तो यहीं पे हम चार मीडियम साइज़ के आलू को छील करके थोड़ा सा बड़ा बड़ा काट लिए हैं। इसको भी, आलू को भी हम थोड़ी देर के लिए भून लेते हैं। तो यहाँ पे हम एक से डेढ़ मिनट तक आलू को भी भून लिए हैं अच्छे से और आलू भी भुन गया है। यहीं पे हम अब हरा चना डाल देंगे। हम हरे चने को गर्म पानी से इसको धो लिए थे बहुत ही अच्छे से। अब इसको भी मिक्स करके भूनेंगे दो से तीन मिनट तक अच्छे से। आप चाहो तो हरे चने को थोड़ा सा बॉयल भी कर सकते हैं दो से तीन मिनट तक अच्छे से। तो गर्म पानी से भी धो देते तो बहुत ही अच्छा से पक जाता है। तो देख सकते हैं यहाँ पे हमने छोलिया मतलब हरा चना को भी अच्छे से भून लिया है। यहीं पे मसाले डाल देते हैं। तो यहाँ पे एक चम्मच हल्दी पाउडर है और एक चम्मच लाल मिर्ची पाउडर, डेढ़ चम्मच धनिया पाउडर और स्वाद के अनुसार नमक डालेंगे और यहीं पे डाल देंगे हम एक छोटी चम्मच गरम मसाला। अब मसाले को हम सब्जी में अच्छे से मिक्स करके इसको एक से डेढ़ मिनट तक बहुत ही अच्छे से भून लेंगे। तो यहाँ पे हम अच्छे से चला देते हैं ताकि सारे इस सब्जियों में मसाला मिक्स हो जाए। और यहीं पे हम डाल देंगे दो टमाटर का प्यूरी बनाई थी, वो डाल दूँगी। आप चाहो तो छोटा छोटा काट के भी रख सकते हैं। और टमाटर को पीस के रखने से ना इसका कलर बहुत ही अच्छा आता है। तो इसको मिक्स कर देते हैं। इसको हम दो से तीन मिनट तक बहुत ही अच्छे से हम इसको मीडियम हाई पे भून लेंगे। देख सकते हैं कितना अच्छा हमारा सब्जी का कलर आया है। यहाँ पे दो से तीन मिनट हो गया है फ्रेंड्स। तो देख सकते हैं कितना अच्छा कलर लग रहा है सब्जी का। यहीं पे हम पानी डाल देते हैं। तो हम सूखा सब्जी बनाएंगे। तो यहाँ पे हम एक गिलास पानी डाल देते हैं। आप चाहो तो थोड़ा और पानी डाल करके ग्रेवी वाला भी बना सकते हैं, बट मैं सूखा बनाऊंगी इसको। अब इसको ढक देते हैं।
यहाँ पे पाँच मिनट हो गया है, देख सकते हैं हमारा सब्ज़ी कितने अच्छे से उबल रहा है। मतलब अब इसको हम आलू को चेक कर लेते हैं। तो आलू थोड़ा और पकेगा, अभी थोड़ा सा कच्चा है तो इसको एक बार फिर से ढक देंगे हम। अब हम पाँच मिनट के लिए और पका लिए थे तो अब हमारा आलू भी लगभग हो ही गया होगा। एक आलू को हम काट के देख लेते हैं। हमारा आलू बहुत ही अच्छे से हो चुका है, देख सकते हैं कितने जल्दी कट रहा है, मतलब आलू भी बहुत ही अच्छे से पक गया है। यहीं पे हम थोड़ा सा धनिया डाल देंगे। अब इसको मिक्स कर देते हैं। आप लोगों को मेरी ये हरा चना और आलू की रेसिपी कैसी लगी आप लोग कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा फ्रेंड।